कुछ हॉट क्वेश्चंस है, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है। इस टाइम पाकिस्तान की रियल एस्टेट मार्केट कैसी परफॉर्म कर रही
ओवर ऑल रियल एस्टेट के अलावा भी जितने भी बिजनेसेस आपके ओवरसीज रेमिटेंस जो आ रही थी उससे चल रहा था। हिडन गेम्स ना खासकर हमारे जो इदारे हैं। मैं
है? अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ Raees zahid और आज हम मौजूद हैं बहरिया टाउन में। अच्छा, सबसे पहले आपको मैं बताता हूँ कि अगर जो लोग मुझे शुरू से फॉलो कर रहे हैं उनको आइडिया होगा कि मेरा जो सफ़र शुरू हुआ है रियल एस्टेट में, वो जिस ऑफिस से शुरू हुआ है वो उसके सीईओ मौजूद हैं आज हमारे साथ, Abul Hassan भाई। इनसे कुछ हम बात भी करेंगे, बहरिया टाउन की करंट मार्केट के हवाले से पूछेंगे और दूसरा कुछ और चीज़ें भी हम डिस्कस करेंगे, वो आगे आने आने वाली कन्वर्सेशन में आपको पता चलेगा। कुछ हॉट क्वेश्चंस है, कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं बहरिया टाउन के हवाले से। इस टाइम पाकिस्तान की रियल एस्टेट मार्केट कैसी परफॉर्म कर रही है और कब मज़ीद बेहतरी आ सकती है, ये सारी की सारी चीज़ें आगे चल के हम डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन हसन भाई, सबसे पहले आपसे हम कुछ चीज़ें जो पूछने वाले हैं वो ये है कि इस टाइम Bahria town Karachi स्पेशली कुछ केसेस की ज़द में आया हुआ है और मलिक साहब पे कुछ केसेस भी शुरू हुए हुए हैं, उसकी वजह से मार्केट पे क्या इम्पैक्ट पड़ा है और क्या आप इसको कैसे परसीव करते हैं कि आने वाले दिनों में इसका इम्पैक्ट कितना नेगेटिव पड़ेगा और इस टाइम पे क्या सिचुएशन है, तो ज़रा आप अपने ख्यालात का इजहार भी करें और मज़ीद भी जो चीज़ें आप बेहतर समझते हैं वो भी हमारे ऑडियंस को बताएं।
अस्सलाम वालेकुम, जितने भी व्यूवर्स हमें देख रहे हैं और उनके लिए स्पेशली जाहिद जाहिद साहब इंतहाई one of the honest person in real estate market और माशाल्लाह यहाँ पे इन्होंने बहरिया में काफ़ी टाइम किया और बहुत अच्छा और मेहनती और फेयर आपको इस तरह के जो रियल एस्टेट में काम करने वाले बंदे बहुत कम ही मिलेंगे और बहुत हार्ड वर्किंग पर्सन है ये। इस टाइम पे मेरे नज़रों में आज तक जितने भी मेरे मेरे टीम मेंबर्स या हमने जिनके साथ मिलकर काम किया है सबसे बेहतरीन और मेरे आइडियल पर्सन है इन शॉर्ट अल्फाज। तो बाकी जो जाहिद भाई ने जो क्वेश्चन रेज़ की है वो है कि करंट सिचुएशन जो इस वक्त मुल्क में चल रहा है वो ओवर ऑल रियल एस्टेट के अलावा भी जितने भी बिजनेसेस आपके इंपोर्ट एक्सपोर्ट है वो सारे इसके बाद देखें, ये सारा एक पूरी एक कहानी है इसके पीछे। हमारे मुल्क खुदादाद पाकिस्तान में जो पॉलिसीज़ जो गवर्नमेंट मिसाल के तौर पर कोई भी गवर्नमेंट आती है वो पूरे पाँच साल अपने पूरे पीरियड पूरा करने कर नहीं पाती, वो फिर अपने लोगों को दिल जीतने के लिए सब्सिडीज़ भी देती है, जो कि एक जो हमारे जो मुल्क है जिसके इकोनॉमी ही वीक है जाहिद भाई, इकोनॉमी वीक है, वो आगे सस्टेन कर ही नहीं सकता जब तक पीछे से इसकी प्रोडक्शन ना हो। अब रियल एस्टेट हमारा चल किस तरह था? रियल एस्टेट हमारा चल रहा था आपकी फॉरेन जो ओवरसीज़ रेमिटेंस जो आ रही थी उससे चल रहा था। जब ये गवर्नमेंट सेटल गवर्नमेंट कब तक यार इस तरह सर्वाइव करेगा? अब लोगों को ट्रस्ट ही नहीं रहा इन गवर्नमेंट्स पे, वो बाहर से रेमिटेंस भिजवा नहीं रहे, तो उसकी वजह से गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान टैक्स बना नहीं सका। तो ये सारे वजूहात हैं जिनकी वजह से न सिर्फ बहरिया, आप पूरे पाकिस्तान के रियल एस्टेट में डीएचए को ले लें, उनकी भी प्राइसेस डाउन हुए हैं। आप बहरिया का ख़ास कर आप स्पेशली इसलिए पूछ रहे हो कि जो इनके मसले मसाइल सुप्रीम कोर्ट में जो चल रहे हैं उसकी वजह से भी ज़ाहिर है जो बायर्स हैं मार्केट में वो काफ़ी डिस्टर्ब है। ये वजूहात इंशाल्लाह सेटल गवर्नमेंट के बाद सारी चीज़ें बेहतर हो जाएंगी, इंशाल्लाह परफेक्ट हो जाएगा पाकिस्तान के रियल इस्टेट के मार्केट, स्पेशली मैं बहरिया टाउन की बात करूँगा।
Thank you so much Hasan भाई, जो चीज़ें आपने स्पेशली मेरे लिए कही हैं मेरे लिए एजाज़ है। आ, मेरे अगर मैं रियल स्टेट में कहूँ तो मेरे पहले बॉस हैं हसन भाई, तो इनसे हमने बहुत कुछ सीखा है। अच्छा हसन भाई, मैं आपसे कुछ मज़ीद क्वेश्चन पूछूंगा कि एक पिछला तकरीबन जब से ये एक रजीम चेंज हुआ और ये चीज़ें हुई तब से ही रियल स्टेट और ओवरऑल इकॉनमी भी हमारी काफ़ी डिस्टर्ब हुई। तो इस टाइम आप अगर मैं कहूँ कि हमें उम्मीद दिलाएँ कि कब हमारी मुल्की मईशत बेहतर हो सकती है और कब रियल स्टेट इंडस्ट्री बेहतर हो सकती है और कब स्पेशली जो हमारी रेमिटेंसेज हैं, जो हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तानी हैं, उनका एतमाद कब बहाल हो सकता है, कैसे हो सकता है, तो ये आप क्या समझते हैं कब कितना टाइम लगेगा इसको मज़ीद बेहतर होने में?
जाहिद देखें, आपने रियल इस्टेट स्टेबल होने के लिए आपने क्वेश्चन किया कि भाई स्टेबल कैसे होगा। इसके स्टेबल होने के लिए सबसे पहले आपकी मुल्क की जो पॉलिसीज़ है ना, आपको मुल्क चलाने के लिए जो पॉलिसीज़ आपकी ब्यूरोक्रेसी के, आपके इस्टेब्लिशमेंट के, इनको बेहतर करना पड़ेगा। ये ब्लैकमेलिंग करना और दूसरे एक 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 किसी भी डेवलप अंडर डेवलप कंट्री का यही तरीक़ाकार उनकी पॉलिसीज़, जिस बंदे का पॉलिसी विजन सही नहीं होता वो कौम कभी तरक्की नहीं कर सकती। इनको चाहिए जितने भी हमारे मुल्क चलाने के जो हमारे इदारे हैं, खुफिया इदारे, उनको चाहिए कि ये जो आपके मुल्क के मॉनेटरी पॉलिसी है, जो फाइनेंशियल इश्यूज़ देख रहे हैं सारे, इनको इसके ऊपर फोकस करना चाहिए। प्रॉपर्टी ख़रीदना, सेल्स, परचेज़, ये वो बात की बातें हैं। जब आप मुल्क मॉनिटरिंग पॉलिसी, आपकी फिजिकल पॉलिसी सारी बेहतर होगी तो मुल्क में कोई इन्वेस्टमेंट और आपकी सेटल, सबसे मेन चीज़ है आप स्टेबल गवर्नमेंट। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है तो यहाँ पे स्टेबल गवर्नमेंट का होना बहुत ज़रूरी है। कोई हिडन गेम्स ना करे, मुल्क जो चीज़ें सामने आवाम को बताएं कि ये हम पॉलिसीज़ लेके आए, हम इन पॉलिसीज़ को फर्दर चलाते रहेंगे। अभी देखिए जहाँ तक बहरिया का आप बता रहे, प्राइसेस क्रैश ओवरऑल वर्ल्ड में आप देखो इस वक्त महंगाई का तूफान बरपा है, वजूहात है इसके पीछे। आप अगर लॉन्ग टर्म पे जाएंगे, कोविड कोविड के बाद फिर रशिया वार है, रशिया वार के बाद अभी फिर ये इसराइल का वार शुरू हो गया, इसकी वजह से बहुत बहुत पूरी दुनिया में आप कह सकते हैं तूफान खड़ा हो जाएगा इस तरह का क्राइसिस। इसको मेंटेन करने के लिए उनको बेहतरीन पॉलिसीज़ बनाना पड़ेगा गवर्नमेंट को, खासकर हमारे जो इदारे हैं, मैं इस बार बार इदारों का नाम इसलिए ले रहा हूँ कि पूरे मुल्क का लगाम उनके हाथ में है। बाकी बहरिया का इंशाल्लाह देखो, जो एक टाइम था लोग कह रहे थे यार बहरिया की परचेजिंग प्राइस, यहाँ पे प्लॉट्स महंगे हो गए, अपार्टमेंट्स महंगे हो गए, उनको अब एक दफ़ा दोबारा चांस मिला है। इन सारे वजूहात की वजह से बहरिया में आपके कमर्शियल है, रेजिडेंशियल है, अपार्टमेंट्स है, जो ख़रीदना चाह रहे हैं वो एक्चुअल प्राइस पे आ गए जो बहरिया ने लॉन्च किए थे। बाकी तेज़ी में हर हर बंदा कोशिश करता है कि तेज़ी में जाके अपनी कोई प्रॉपर्टी अपने नाम करवाए, कोई भी चीज़ मतलब घर ले लें, तो सब ने तेज़ी में लिया हुआ है। अब ज़ाहिर है थोड़ी सी मार्केट रिवर्स हो गई, सबको मसले मसाइल है। अब इनिशियल अलॉटी अगर आप बहरिया में शुरू के मिसाल के गिरी बहरिया गिरीज में आपने शुरू में इनिशियल प्लॉट बुक करवाया, वो कौन सा नुकसान बजा रहा है आप मुझे बताएं? वो तो बिल्कुल लेवल पे ही है।
मसला ये है कि जिन्होंने पीक पे लिया था, प्राइस बढ़ गए एकदम से, फिर वो भी आकर उन्होंने जंप किया, चीज़ें ख़रीदें, ठीक है, प्लानिंग नहीं थी उनकी, तेज़ी में चीज़ें ख़रीदें, उनको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा। मार्केट इंशाल्लाह के बेहतर हो जाएगी, मार्केट को मसला नहीं है। 2024 में इनके इलेक्शन होंगे हमारे, उसके बाद इंशाल्लाह सेटल गवर्नमेंट आएगी तो ऑटोमेटिकली हमारे ओवरसीज़ और पाकिस्तान में जो जितने भी हमारे मुखैर, जितने भी स्टेक होल्डर्स, वो अपना माल खोल लेंगे, ज़ाहिर है चीज़ें ख़रीदने के लिए सारी चीज़ें होंगी इंशाल्लाह।
Thank you so much. ये था एक इंटरव्यू हमारे जो बॉस हैं Abul Hassan साहब, तो आपने उनके ख्यालात भी सुने कि इस टाइम बहरिया टाउन की मार्केट कैसा परफॉर्म कर रही है और कितनी जल्दी इंशाल्लाह बेहतरी आने के चांसेस भी हैं। तो आज की वीडियो को ये एंड करते हैं। साथ रहने का बहुत शुक्रिया। चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और अगर वीडियो पसंद आई है लाइक भी करें और अगर आपके कोई सजेशंस हैं वो कमेंट में लाजमी बताएं भी। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।